हर कोई जानता है कि accident में क्या हो सकता है अगर आप सीट बेल्ट नहीं पहनते हैं तो। इस accident में आप जो देख रहे हैं, वो slow motion में बहुत ज़्यादा दर्दनाक है। Modern सीट बेल्ट केवल mechanism नहीं है जो आपकी गति पर रोक लगाते हैं, बल्कि वे बड़ी चतुराई से internal injuries को कम करने और airbag पर सुरक्षित तरीके से land करने में आपकी मदद करते हैं। इस वीडियो में हम सिर्फ एक सीट बेल्ट की working के बारे में नहीं जानेंगे, हम सीखेंगे कि modern सीट बेल्ट mechanism को इस तरह से क्यों design किया गया है। इसलिए अपने सीट बेल्ट को पहनें और design की यात्रा शुरू करें। आइए सीट बेल्ट design के सबसे सरल फॉर्म से शुरुआत करें। एक design जिसमें स्पाइरल स्प्रिंग और सीट बेल्ट वेबिंग का उपयोग होता है। स्पाइरल स्प्रिंग का सेंटर एक फ्रीली घूमने वाली शाफ्ट से जुड़ा हुआ है। जब आप शाफ्ट को घुमाते हैं तो आप देख सकते हैं कि कैसे स्प्रिंग खिंचता है। वेबिंग भी शाफ्ट से जुड़ा हुआ है। जब उपयोग में नहीं होता है तो यात्री वेबिंग को जाने देता है और स्प्रिंग के खिंचाव के कारण वेबिंग अपने आप मुड़ जाती है। हमने बस एक बेसिक सीट बेल्ट रिट्रैक्टर बनाया है। इस अरेंजमेंट का उपयोग करके हम three point seat belt mechanism का निर्माण कर सकते हैं। जैसा कि दिखाया गया है, इस design में वेबिंग का दूसरा एंड फिक्स्ड है। वेबिंग में बकल क्लिप भी रखी जाती है, जिसकी मदद से यात्री आसानी से सीट बेल्ट लगा सकते हैं। ये अच्छी तरह से फिट हो जाएगा। रिट्रैक्टर यात्री के आकार के आधार पर पर्याप्त मात्रा में वेबिंग की लंबाई रिलीज करेगा। इस design के तीन पॉइंट्स यहाँ मार्क्ड हैं। ये design मूवमेंट को रिस्ट्रिक्ट नहीं करती है, जिससे किसी भी यात्री को असुविधा नहीं होगी। जाहिर है ये सीट बेल्ट design एक accident में बुरी तरह से फेल हो जाएगा, क्योंकि ये accident के दौरान भी यात्री को मूवमेंट की अनुमति देता है। एक आइडियल सीट बेल्ट mechanism का काम होता है accident में यात्री की मूवमेंट को ब्लॉक करना। आइए देखें कि वर्तमान design को एक इंटेलिजेंट सीट बेल्ट mechanism में कैसे परिवर्तित किया जाए। एक accident के दौरान वाहन एक बड़े डिसेलरेशन का अनुभव करता है या अचानक रुक जाता है। इस इफेक्ट का उपयोग करके एक चतुर mechanism तैयार किया जा सकता है, इस फ्री रोल स्टील बॉल और एक हिंज का इस्तेमाल करके। ये बॉल को रिट्रैक्टर के दूसरी तरफ रखा जाता है और एक स्प्रॉकेट रिट्रैक्टर शाफ्ट से कनेक्ट किया जाता है। इसका मतलब यह है कि जब भी बेल्ट विंड या अनविंड करेगा तो स्प्रॉकेट स्पिन होगा। सामान्य ड्राइविंग परिस्थितियों में बॉल रेस्टिंग पोजीशन में होता है, जैसा कि दिखाया गया है।
हालाँकि जब वाहन अचानक रुक जाता है तो बॉल अपनी इनर्शिया के कारण आगे बढ़ती है। ये मूवमेंट हिंज को आगे बढ़ाएगा और लॉकिंग mechanism को ट्रिगर करेगा। ये लॉकिंग रिट्रैक्टर से होने वाली वेबिंग के रिलीज को रोक देगा, जिसका मतलब है कि सीट बेल्ट बस accident के दौरान आपके मोशन को रोक लेती है। सीट बेल्ट के विकास के शुरुआती दिनों में लोगों का भरोसा जीतना काफी इंपॉर्टेंट था, ताकि वे नियमित रूप से सीट बेल्ट का इस्तेमाल करें। अभी जिस बॉल मूवमेंट टेक्नोलॉजी की चर्चा की है वो परफेक्ट है, लेकिन एक आम आदमी इस mechanism को टेस्ट नहीं कर सकता है। इसलिए इंजीनियर एक इंटरेस्टिंग विचार लेकर आए, एक और mechanism डेवलप करें जो वेबिंग की गति पर आधारित हो। यदि वेबिंग तेज चलती है तो उसे लॉक होना चाहिए, यदि नहीं तो ये बिल्कुल लॉक नहीं होना चाहिए। ये गति पर आधारित लॉकिंग mechanism कुछ नए कंपोनेंट्स की मदद से प्राप्त किया जा सकता है। सबसे पहले एक सेंट्रल पीस वेबिंग शाफ्ट में लगाया जाता है और एक इंटरनल गियर को फ्रेम से जोड़ दिया जाता है। सेंट्रल पीस के ऊपर एक और पीस बैठता है। चलिए इसे ऑरेंज कलर देते हैं। दिलचस्प बात यह है कि ऑरेंज पीस कसकर सेंट्रल पीस के साथ फिट नहीं होता है। ये थोड़ा लूज और फ्रीली मूव कर सकता है जैसा कि दिखाया गया है। यदि सेंट्रल पीस धीरे-धीरे घूमता है तो ऑरेंज पीस इसके साथ घूम पाएगा। हालाँकि जब सेंट्रल पीस तेजी से घूमता है तो ऑरेंज पीस उसको मैच नहीं कर पाता है, जिसके परिणाम स्वरूप एक इंटरेस्टिंग लॉक बन जाता है जैसा कि दिखाया गया है। आइए बेहतर समझने के लिए अल्ट्रा slow motion में उसी एनिमेशन को देखते हैं। जाहिर है जब यात्री तेजी से आगे बढ़ेगा तो बेल्ट लॉक हो जाएगी। सबसे जरूरी बात, ये एक इजी mechanism है जिसका हर कोई टेस्ट कर सकता है, जिससे सीट बेल्ट उपयोग में कंज्यूमर का कॉन्फिडेंस बढ़ता है। इस सेकंड mechanism का एक और उपयोग है। यदि फर्स्ट mechanism फेल हो जाता है तो ये एक बैकअप mechanism के रूप में काम करेगा। लेकिन सीट बेल्ट design से जुड़े मुद्दे अभी पूरी तरह से हल नहीं हुए हैं। उदाहरण के लिए, यदि सीट बेल्ट किसी accident के दौरान यात्री की मूवमेंट को पूरी तरह से रोक देता है तो बेल्ट यात्री के चेस्ट पर हद से ज्यादा प्रेशर बनाएगी, जिससे इंटरनल ऑर्गन्स को चोट लग सकती है। यही कारण है कि modern सीट बेल्ट रिट्रैक्टर एक टॉर्शन बार के साथ आते हैं। टॉर्शन बार बेल्ट को थोड़ा रिलीज करने में मदद करती है जब ये एक क्रिटिकल लोड तक पहुँच जाता है। इस प्रकार यात्री की चेस्ट को एक्सेसिव प्रेशर से बचाता है। आइए देखें कि ये प्रैक्टिकली कैसे किया जाता है।
सीट बेल्ट वेबिंग का एंड इस टॉर्शन बार से कनेक्ट किया जा सकता है। इस mechanism का कॉन्सेप्ट सरल है। जब बेल्ट पर लोड एक क्रिटिकल लिमिट तक पहुँच जाता है तो बार एक टॉर्शन से गुजरता है, जैसा कि दिखाया गया है। कृपया ध्यान दें कि लॉकिंग mechanism के कारण शाफ्ट का एक एंड फिक्स हो गया है। यहाँ ध्यान दें कि बार का ट्विस्ट उसकी पूरी लंबाई में यूनिफॉर्म नहीं है। ये एक एंड पर ज़ीरो और दूसरे एंड पर मैक्सिमम है। यदि हम बेल्ट को सीधे इस शाफ्ट से जोड़ते हैं तो हमें बेल्ट रिलीज़ नहीं मिलेगा। इस समस्या को दूर करने के लिए बेल्ट वेबिंग एक स्पिंडल से कनेक्ट की जाती है और स्पिंडल को टॉर्शन बार के फ्री एंड से कनेक्ट किया जाता है। इस कनेक्शन का मतलब है कि टॉर्शन के दौरान स्पिंडल टॉर्शन बार के मैक्सिमम ट्विस्ट एंगल को टर्न कर देगा। ये यूनिट रिट्रैक्टर के नॉर्मल शाफ्ट की जगह लेती है। इस तरह बेल्ट को थोड़ा तब रिलीज़ किया जाएगा जब बेल्ट का प्रेशर एक क्रिटिकल वैल्यू तक पहुँच जाता है, जो यात्री को इंटरनल ऑर्गन्स की चोट से बचाता है। आजकल कार्स में एक और सामान्य इंजीनियस सेफ्टी mechanism आ गया है, जो है प्री टेंशनर। हम में से ज़्यादातर लोग एक कार में आराम से बैठते हैं, इसलिए हमारा शरीर पूरी तरह से सीट पर टेक नहीं लगाता है। इस पोस्चर की वजह से सेफ्टी mechanism के पास आपके जीवन को बचाने के लिए बहुत कम टाइम बचता है। हालाँकि एक प्री टेंशनर आपको एक accident से ठीक पहले सीट के बिल्कुल पास कर देता है। इंपैक्ट से ठीक पहले हम में से ज़्यादातर लोग कस के ब्रेक पेडल दबाते हैं। एक स्मार्ट कंट्रोलर ब्रेक पेडल की फास्ट मूवमेंट को समझकर एक accident को प्रिडिक्ट कर लेता है। प्री टेंशनर्स वाले रिट्रैक्टर्स में एक अतिरिक्त पिस्टन mechanism होता है। एक्सप्लोसिव मटेरियल से भरा एक पिस्टन mechanism. जैसे ही कंट्रोलर को एक accident की संभावना का पता लगता है, ये एक्सप्लोसिव को इग्नाइट करेगा, जो पिस्टन को धक्का देगा और सीट बेल्ट टाइट हो जाएगी। संक्षेप में, इससे पहले कि आप चट्टान से टकराएँ, आप accident के लिए तैयार रहेंगे। बढ़े हुए समय की वजह से आपकी कार के सेफ्टी मेजर्स बेहतर तरीके से काम कर सकते हैं। हमें उम्मीद है कि आपने सीट बेल्ट सेफ्टी टेक्नोलॉजीज़ की इस यात्रा का आनंद लिया होगा। अपनी सीट बेल्ट लगाना न भूलें और सब्सक्राइब करना भी न भूलें। धन्यवाद।